बेगम हजरत महल का जीवन परिचय। बेगम हजरत महल का नाम मोहम्मदी खानम था और इनका जन्म 1820 में अवध राज्य की पूर्व राजधानी फैज़ाबाद में हुआ था। इनके माता-पिता ने इन्हें बेच दिया और पेशे से तवायफ बन गई। शाही एजेंटों को बेचे जाने के बाद वह ख्वासिन के रूप में शाही हरम में दाखिल हुई, जहां उसे परी के रूप में पदोन्नत किया गया और उसे महेकपरी के नाम से जाना गया। अवध के नवाब की शाही रखैल के तौर पर स्वीकार की जाने पर उन्हें बेगम का खिताब हासिल हुआ और उनके बेटे बिरजिस कद्र के जन्म के बाद उन्हें हजरत महल का खिताब दिया गया था। बेगम हजरत महल जो अवध की बेगम के नाम से भी प्रसिद्ध थीं, अवध के नवाब वाजिद अली शाह की दूसरी पत्नी थीं और अठारह सौ सत्तावन से अठारह सौ अट्ठावन में अवध की संरक्षिका थी। अंग्रेज़ों द्वारा कलकत्ते में अपने शौहर के निर्वासन के बाद उन्होंने लखनऊ पर कब्जा कर लिया और अपनी अवध रियासत की हुकूमत को बरकरार रखा। अंग्रेज़ों के कब्जे से अपनी रियासत बचाने के लिए उन्होंने अपने बेटे नवाबजादे बिरजिस कद्र को अवध के शासक नियुक्त करने की कोशिश की थी, मगर उनका शासन जल्द ही खत्म होने की वजह से उनकी यह कोशिश असफल रह गई। 1856 में अंग्रेज़ों ने अवध पर कब्जा कर लिया था और वाजिद अली शाह को कलकत्ते में निर्वासित कर दिया गया था। कलकत्ते में उनके पति निर्वासित होने के बाद बेगम हजरत महल ने अवध रियासत के राजकीय मामलों को संभाला। इन्हें अठारह सौ सत्तावन के भारतीय विद्रोह के दौरान ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ विद्रोह में अग्रणी भूमिका के लिए जाना जाता है। आज़ादी के पहले युद्ध के दौरान अठारह सौ सत्तावन से अठारह सौ अट्ठावन तक राजा जयलाल सिंह की अगुवाई में बेगम हजरत महल के हामियों ने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ बगावत की। बाद में उन्होंने लखनऊ पर फिर से कब्जा कर लिया और उन्होंने अपने बेटे बिरजिस कद्र को अवध के शासक घोषित कर दिया। बेगम हजरत महल की प्रमुख शिकायतों में से एक ये थी कि ईस्ट इंडिया कंपनी ने सड़कें बनाने के लिए मंदिरों और मस्जिदों को आकस्मिक रूप से ध्वस्त किया था। विद्रोह के अंतिम दिनों में जारी की गई एक घोषणा में उन्होंने अंग्रेज सरकार द्वारा धार्मिक आज़ादी की अनुमति देने के दावे का मजाक उड़ाया।
जब अंग्रेजों के आदेश के तहत सेना ने लखनऊ और औध के अधिकांश इलाके को कब्जा कर लिया, तो हजरत महल को पीछे हटने के लिए मजबूर होना पड़ा। आखिरकार उन्हें नेपाल जाना पड़ा, जहां उन्हें पहले राणा के प्रधानमंत्री जंग बहादुर ने शरण से इनकार कर दिया था, लेकिन बाद में उन्हें रहने की इजाज़त दी गई थी। उन्होंने नेपाल में शरण मिली, जहां उनकी मृत्यु अठारह सौ उन्यासी में हुई थी। बेगम हजरत महल का मकबरा जामा मस्जिद घंटाघर के पास काठमांडू के मध्य भाग में स्थित है। इसकी देखभाल जामा मस्जिद केंद्रीय समिति ने की है। 15 अगस्त उन्नीस सौ बासठ को महल को महान विद्रोह में उनकी भूमिका के लिए लखनऊ के हजरतगंज के पुराने विक्टोरिया पार्क में सम्मानित किया गया था। 10 मई उन्नीस सौ चौरासी को भारत सरकार ने महल के सम्मान में एक स्मारक डाक टिकट जारी किया।